अब एक और विरोध की बात कर लेते हैं और ये विरोध अपने देश में नहीं ये विरोध हो रहा है इस्राइल में जहाँ पर तीन महीने से विरोध नितन्याहू का हो रहा है क्योंकि जिनिश्री में जिस तरीके सुधार की बात वो कर रहे हैं इससे पब्लिक यानि लोग न की सडकों पर उत्रे ये लोग सरकार की ओर से किये गए एक फैसले का विरोध कर रहे हैं इसराइल की बेंजमिन नेतनियाहु सरकार ने यहां की नियाय व्यवस्था में सुधार के नाम पर जो योजना बनाई उसे लेकर इसराइल में अशन तो बढ़ रहा है प्रदर्शन कर नेतनियाहु सरकार को अपने न्याइक व्यवस्था में सुधार को लेकर देश के अंदर जो जबरदस्त विरोध का सामना करना पड़ी रहा है इसराइल पर अमेरिका का दबाव भी बढ़ता जा रहा है अमेरिकी राशुफदी जो बाइडन ने साफ कह दिया है कि नेतनियाहु को अपना रास्ता बदलना होगा यानि इसराइल की सरकार ने जुडीशिरी में सुधार का जो फ्लैन बनाया है उसे छोड़ना होगा हलांकि अमेरिका की ओर से इस दखल अंदाजी को लेकर नेतनियाहु ने नराज़ी दताई और कहा कि इसराइल संप्रभूर आश्र है जो बाहरी ताक्तों के दबाव में फैसले नहीं लेगा हलांकि देश के अंदर चल रहे प्रदर्शन और बढ़ते प्रभाव को देखते हुए नेतनियाहु ने फिल हाल के लिए नियाइक सुधार का फैसला रोक रखा है लेकिन इस वीच नेतनियाहु सरकार ने सेंटर और लेफ्ट विरोधी दलों के साथ बातचीत करने की पेशकश की है आज तक भ्यूरो